नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे बाह्य प्राणायाम के बारे में। दोस्तों, बाह्य प्राणायाम का अभ्यास करने से पहले मैं आपको बाह्य प्राणायाम किस प्रकार करते हैं उसकी विधि के बारे में बता देता हूं। दोस्तों, बाह्य प्राणायाम दो तरीके से किया जाता है। इसका वर्णन महर्षि पतंजलि के योग सूत्र के अंदर बताया गया है। बाह्य प्राणायाम की जो पहली विधि है उसके अंदर श्वास को पूरा अंदर भर के पूरा बाहर की तरफ तेज़ी से निकालते हैं और फिर हम पेट को अंदर लेके moolbandha लगा के इसका अभ्यास करते हैं। तो यह पहली विधि है। और दूसरा जो अभ्यास है वह ध्यान के लिए किया जाता है। दोस्तों, दूसरा जो अभ्यास है वह ध्यान के अभ्यास के अंदर सहायक होता है। तो वह जो बाह्य प्राणायाम है उसके अंदर न तो श्वास को तेज़ी से फेंका जाता है, न श्वास को तेज़ी से लिया जाता है और उसमें moolbandha भी नहीं लगाया जाता और पेट को अंदर भी नहीं किया जाता है। वह बहुत ही सामान्य प्राणायाम का अभ्यास है। उसका अभ्यास हम अगले वीडियो में बताएंगे। इस वीडियो में हम बात करते हैं पहला जो बाह्य प्राणायाम का अभ्यास है उसके बारे में। यह प्राणायाम बहुत ही शक्तिशाली प्राणायाम है। इसके अभ्यास से हमारे पेट पर जमी हुई जो एक्स्ट्रा चर्बी होती है वो कम होती है, हमारा पाचन तंत्र बहुत ही अच्छा हो जाता है, मेटाबॉलिज्म बैलेंस होता है। इसी के साथ डायबिटीज़ और इससे संबंधित जो प्रॉब्लम है वो भी ठीक हो जाती है। तो आइए हम बाह्य प्राणायाम का अभ्यास करें। दोस्तों, सबसे पहले किसी भी सुखासन, पद्मासन आसन के अंदर बैठ जाएं, जो आपको कंफर्टेबल हो। कमर गर्दन को सीधा रखें, दोनों हाथों को इस प्रकार घुटनों के ऊपर रखें और एक लंबा श्वास भरें। श्वास भरने के बाद पूरा सांस बाहर निकालें। श्वास बाहर निकालने के बाद पेट को अंदर खींचें। दोस्तों, इस प्रकार से श्वास को तेजी से बाहर निकालकर uddiyan bandh लगाया जाता है। uddiyan bandh लगाने के बाद हम moolbandh लगाते हैं, जिसमें एनस को ऊपर की ओर संकुचित करते हैं और फिर हम गर्दन को नीचे झुकाकर jalandhar bandh लगाते हैं। यह तीनों बंध लगाकर जितनी देर तक हम श्वास को रोक सकते हैं उतनी देर तक श्वास रोकें और जब हमें श्वास अंदर भरना हो तो गर्दन सीधी करें, पेट को ढीला छोड़ें, moolbandha हटाकर श्वास को अंदर खींचें। फिर वापस पुनः अगला अभ्यास करने के लिए श्वास को पूरा बाहर छोड़कर फिर uddiyan bandh, moolbandha और jalandhar bandh लगाएं और जितनी देर तक आप रोक सकें उतनी देर तक रोकें। पुनः इस अभ्यास को तीन से चार बार करें।
इसकी कम से कम आवृत्ति आप तीन बार करें, अधिकतम आप 21 बार तक कर सकते हैं। जितना आपका सामर्थ्य है उतना आप इस अभ्यास को करें, यह आपको बहुत ही लाभ पहुंचाएगा। तो दोस्तों, आज हमने बाह्य प्राणायाम का अभ्यास जाना। अगली वीडियो में हम बाह्य प्राणायाम की दूसरी विधि के बारे में बात करेंगे। धन्यवाद।